हाडी शूल्जे का रूल पढ़ते हैं, हाडी शूल्जे ये कहता है कि ध्याउं से समझना इसको, तो देखिए, उसका चार्ज खतम करना पड़ेगा, चार्ज खतम करने के लिए, अगर आप कोई भी लेक्रोलाइट आइड करते हो, उसमें जितना ज्यादा चार्ज होगा, वो उत्री ज्यादा उसकी क्योगिलेटिंग पावर होगी, समझ में आगया, तो ज़रा समझो, इसक को मैनेज कर पाएगा, तो इसकी पावर सबसे ज़्यादा है, ठीक है, और एक क्यों हुआ, मैं क्या, क्या है, इससे क्या समझने की कहानी है, समझने की कहानी यह है, कि मालो आपके पास है, एक, आपके पास negatively charged colloidal particle है, negatively charged colloidal particle है, तो aluminium तो इस case में एक ही बहुत है, क्योंकि एक तीनों को खा जाएगा, क्योंकि इसमें प्लस का त्री चारत है, लेकिन बी आपको कित्ते लेने पड़ेंगे, एक और एक आधा भी लेना पड़ेगा, समझ मालगा, क्योंकि यह दो है, एक तो दो को खाएगा, फिर एक और पड़ा हुआ है, तो dead लेने पड़ेंगे, जितना चार्ज जादा होगा, उतनी मातरा कम लगेगी, और उसकी पावर उतनी जादा होती, तो यह हाड़ी शुल्जे का रूल है, जो कि बहुत बचों को पता है, इसी तरह से नेगटिव में भी ऐसा ही होता है, इसकी क्योगिलेटिंग पावर सबसे जादा है, क्योंकि इसमें माइनस का 4 है, यह 4 पोजडिव आएं को खाएगा, जब्कि यह 3 पोजडिव आएं को, यह 2 पोजडिव आएं को यह एक को खाएगा, इसको हाड़ी शुल्जे होगा,